आइए आज आपको एक कहानी सुनाता हूँ। ये बात है पंद्रह सौवीं सदी की। सुल्तान Sikander Lodhi, जिन्होंने जो कि Lodhi dynasty के हुआ करते थे, वो एक दिन ऐसे ही गश्त पे निकले। तो जब वो बाहर जा रहे थे तो उन्होंने देखा एक पक्षी के मुंह से एक मोथ का ग्रेन, जिसे बोलते हैं सीड, वो गिर गया। तो इन्होंने उसे उठा लिया। तो जब इन्होंने उसे उठाया तो इनके साथ इनके प्राइम मिनिस्टर जो वज़ीर थे, मियाँ भोइया साहब थे, तो उनके हाथ में थमा दिया। तो मिनिस्टर जो थे उन्होंने सोचा कि अरे Sikander Lodhi साहब ने अब मुझे कुछ थमाया है तो इसको मैं ऐसे तो नहीं फेंक सकता, इसका कुछ ना कुछ सदुपयोग, कुछ ना कुछ इसकी इसका इस्तेमाल में लाया जाए। तो उन्होंने क्या किया, इसी इलाके में, इसी एरिया पे उन्होंने इस जो बीज को बो दिया। बीज को बोने से क्या हुआ कि एक बीज के फिर फसल उगी, फसल से इन्होंने कमाई हुई इनको। इसके बाद कमाई जब इनके पास पैसे इनके पास आए तो इन्होंने सोचा क्यों ना खुदा की राह में एक मस्जिद यहाँ पे बनाया जाए। तो वो पहुँच गए सुल्तान साहब के पास कि Sikander Lodhi साहब से इजाज़त मांगी कि क्या यहाँ पे हम एक मस्जिद खड़ा कर सकते हैं। तो ये बात उनको बहुत अच्छी लगी। तो सिकंदर साहब कौन सा मना करने वाले थे, उन्होंने कहा जी ज़रूर शुरू किया जाए। और उन्होंने खुद बोला कि मैं खुद आऊँगा और इसकी जो नींव जो रखी जाएगी वो मेरे हाथों से रखी जाएगी। तो ये कहानी है moth Masjid की। तो ये आप जो देख रहे हैं, this is the वज़ू खाना। ये वज़ू खाना है जहाँ पे मुसलमान भाई जो है नमाज़ अता करने से पहले जो एब्लूशन जिसे वज़ू कहा जाता है वो करते हैं। ये बात है 1505 की। 1505 में ये जो है बिल्डिंग जो है, ये जो मस्जिद है, ये खड़ी हुई थी। और ये जो एरिया है ये moth masjid विलेज है, जो AIIMS hospital है Delhi में, उसके बैक साइड का एरिया है ये। पार्किंग का थोड़ा सा इशू था बट फिर भी पार्क हो जाती है यहाँ, बिकॉज़ ये थोड़ा सा रिहायशी इलाका है, रेसिडेंशियल एरिया है। तो ये आप देख सकते हैं इसमें तीन डोम्स हैं। ये रेड सैंडस्टोन जो आपको सामने दिखाई दे रहा है और मार्बल से बना हुआ मस्जिद है ये। ये archaeological survey of India ASI के अंतर्गत आता है, तो इस इस वजह से यहाँ पे नमाज़ अता करना एएसआई की साइट्स पे अलाउड नहीं है। हालांकि कुछ मस्जिद हैं जैसे नीली मस्जिद हौज़ खास, वो भी एएसआई के अंदर आता है, लेकिन वहाँ पे लोग नमाज़ अदा करते हैं। खैर ये अभी मुद्दा यहाँ पे बहस करने का नहीं है कि एएसआई के अंदर आता है, मुस्लिम्स नमाज़ पढ़ते हैं नहीं पढ़ते हैं, बट ये इस वीडियो में मैं बस ये खूबसूरती दिखाना चाह रहा हूँ इस मस्जिद की। मैं आया था इस इलाके में तो मेरा मुझे दिल करता है नई नई जगह देखने का और वीडियो के माध्यम से आपके साथ उन जगहों को शेयर करने का। तो देखें आप, खूबसूरत जगह है। थोड़ा सा पार्किंग का मसला है बट और एंट्री फ्री है, रेजिडेंशियल एरिया है तो सेफ्टी है। security guard मुझे यहाँ नज़र नहीं आया, मे बी वो आसपास होंगे या नहीं होंगे इसका मुझे इल्म नहीं, बट एक खूबसूरत जगह थी, मुझे अच्छा लगता है ऐसी जगहों पे घूमना। और ये वही कह सकते हैं हम हिडन जेम्स या हिडन फीचर्स, कुछ ऐसे इलाके जहाँ पे लोग नहीं जा जाते, जहाँ पे लोगों को जिस इलाकों का इल्म ना हो ज़्यादा या जो जो ज़्यादा पॉपुलर ना हो। तो अब मैं Delhi में मोटे मोटे मेरे स्पॉट्स हो गए हैं तो मैं छोटी छोटी चीज़ें ढूंढता हूँ और फिर वहाँ जाता हूँ, वीडियो शूट करता हूँ, आपके साथ वीडियो शेयर करता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आपको भी वीडियो बहुत ही दिलचस्प लगा हो और आपके चेहरे पे एक मुस्कुराहट आई हो। ये बैक साइड है मस्जिद का जहाँ पे गाड़ियाँ पार्कड हैं। मेरी गाड़ी भी यहीं पार्क थी। थोड़ा सा मैं यहाँ बैक साइड से शूट कर लेता हूँ वीडियो एक। मौसम बहुत अच्छा हो रखा था, साथ में मेरी बीवी थी तो मज़ा डबल हो गया। शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए।